हाँ बच्चों, पीवाईक्यू के नेक्स्ट सीरीज में एक सवाल आपके सामने है। ये jee mains 2023 का क्वेश्चन था, थोड़ा अजीबोगरीब दिख रहा है। देखो ऐसे क्वेश्चन किताबों में मिलते हैं, ऐसा नहीं है, बढ़िया क्वालिटी का बुक सोल्व करो तो, लेकिन अगर पहले से सोल्व नहीं कर रखे हो अचानक से सब क्वेश्चन एग्जाम में आ जाए तो आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल पैदा कर सकता है, प्रैक्टिस नहीं है तो, है ना। बढ़िया क्वेश्चन है, ऐसा इस टाइप के क्वेश्चन jee advance में भी पूछे गए हैं, लेकिन ये थोड़ा आसान है, जैसे jee advance में पूछे गए उस वर्जन से मैं बात करूँ तो सही है। क्वेश्चन क्या है, for m comma n greater than zero let alpha comma m n लिख लेते हैं। अल्फा कॉमा एम एन की वैल्यू क्या बोला उसने क्वेश्चन वाले ने, सर जीरो से कहाँ तक, टू तक इंटीग्रेशन, टी पे पावर एम, सही है, और वन प्लस थ्री टी पे पावर क्या है, एन डी टी। ये क्या है, अल्फा एम कॉमा एन। तो आपको इसकी वैल्यू फाइंड करना है, eleven alpha ten comma six और alpha eighteen alpha eleven comma five, that is equal to P into fourteen power six, then find P. P की वैल्यू बताना है आपको, पी क्या होगा। चलिए हमें क्वेश्चन को देख के ये पता लगा कि एक तो alpha comma alpha ten comma six है, तो अल्फा टेन कॉमा सिक्स क्या हो जाएगा, जीरो से टू। अब जहां पे आपका क्या है, आ, जहां पे एम है, m is replace by ten and n is replace by क्या, सिक्स। तो एम को रिप्लेस कर दो टेन से और एन को रिप्लेस करो सिक्स से। क्या लिखिएगा सर, यहाँ लिखेंगे टी पे पावर टेन और वन प्लस थ्री टी पे पावर क्या, सिक्स डी टी। ये अल्फा टेन कॉमा क्या हो जाएगा, सिक्स, सही है। सिमिलरली एक और टर्म है आपको अल्फा इलेवन कॉमा फाइव, ये देखिए यहाँ पे है ना, मैं लेजर मार दे रहा हूँ आपको कहाँ पे, ये अल्फा इलेवन कॉमा फाइव और ये था अल्फा टेन कॉमा सिक्स। तो अल्फा इलेवन कॉमा क्या निकाल लेते हैं अपन, five. Alpha eleven comma five क्या हो जाएगा भाई साहब, ये हो जाएगा जीरो से टू, टी पे पावर कितना इलेवन और वन प्लस थ्री टी पे पावर कितना हो जाएगा फाइव डी टी। ये सेकेंड, सेकेंड से ही बढ़ो, बहुत सारे लोग सॉल्यूशन में इसको दोनों का मतलब वैल्यू रख के ऐड कर चुके हैं, लेकिन चलिए अपन थोड़ा सा अलग तरीके से चलते हैं, इसको लेके प्रोसीड करते हैं बाई सेकंड से, है ना। सेकंड क्या है, अल्फा इलेवन कॉमा क्या है, फाइव, सही है, ठीक है सर। तो अपन क्या करते हैं ना, थोड़ा सा इस पर बाई पार्ट लगाते हैं। बाई पार्ट क्यों लगाएंगे, बाई पार्ट लगाएँगे और इसका करेंगे डिफ्रेंसिएशन और इसका करेंगे डिफ्रेंसी इंटीग्रेशन। डिफ्रेंसिएशन करोगे तो इसका पावर इलेवन सामने आएगा और पावर टेन बना लेगा। हाँ सर, और यहाँ देखो ये पावर फाइव है, इंटीग्रेशन करोगे तो पावर सिक्स बना लेगा अपने आप को। हाँ सर, तो कुछ कुछ अल्फा टेन कॉमा सिक्स आपको दिखेगा फिर पिक्चर में। ठीक है, तो बाई पार्ट में क्या होता है, डिफ्रेंसिएशन वाला पहले साइलेंट रहता है। ठीक है सर, टी पे पावर इलेवन साइलेंट रहा और उसका इंटीग्रेशन कीजिए, उसका इंटीग्रेशन कितना हो जाएगा, वन प्लस थ्री टी पे power six divided by six, और ये थ्री, ये थ्री मल्टीप्लाई है टी के साथ, तो थ्री का इंटू करना पड़ेगा। हाँ सर, लिमिट कहाँ से कहाँ, लिमिट लग जाएगा जीरो से टू तक, माइनस, अब सुनो फिर से जीरो से टू, और अब क्या करना पड़ेगा, अंदर में यहाँ पे इसका डिफ्रेंसिएशन करना पड़ेगा। इसका डिफ्रेंसिएशन हो जाएगा, मैं नीचे वाले में लिख दे रहा हूँ, थोड़ा सा स्पेस नहीं मिल पा रहा अपने को, इसको यहाँ लिख रहा हूँ नीचे में, है ना, ताकि समझ आए अच्छा बड़े बड़े अक्षरों में। और माइनस क्या हो जाएगा, सुनना, जीरो से टू हो जाएगा इंटीग्रेशन, इसका डिफ्रेंसिएशन कीजिए, किसका, टी पे पावर इलेवन का, इसका, ठीक है, इसका डिफ्रेंसिएशन क्या आ जाएगा सर, इलेवन, तो इलेवन बाहर ले लेता हूँ, और टी पे पावर टेन, और इसका इंटीग्रेशन तो कर ही चुके पहले टर्म में, वन प्लस थ्री टी पे पावर क्या, ये देखो सिक्स पे power one plus three T पे पावर क्या है सिक्स, और डिवाइडेड बाई एटीन है, तो एटीन को भी बाहर निकाल दो। ठीक है सर, इंटू क्या बच जाएगा, वन प्लस थ्री टी पे पावर क्या आ जाएगा सिक्स डी टी। सही है, कुछ कुछ देखो क्या आ गया, कुछ कुछ नहीं आ गया पूरा वही जो लाना था। क्या लाना था अपने को, अपने को लाना था अल्फा टेन कॉमा सिक्स। देखो मिलाओ इस दोनों वैल्यू को, इसको ये वाले को और ये वाले को मैच कराओ, दोनों एक ही है, हाँ सर एक ही है दोनों। चलिए तो अल्फा इलेवन कॉमा फाइव क्या हो जाएगा भाई साहब, ये हो जाएगा, रखो यहाँ पे वैल्यू टू रख लो, लिमिट टू रखूँगा तो टू पे पावर इलेवन हो जाएगा ये, और यहाँ टू रखूँगा तो थ्री टू जा सिक्स और एक सेवन, है ना, तो टू पे पावर इलेवन सही है, और सेवन पे पावर सिक्स डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा एटीन, और माइनस इलेवन बाई एटीन, है ना, और ये हो जाएगा क्या, ये इंटीग्रल ये वाला पूरा, ये ये हो जाएगा अल्फा टेन कॉमा सिक्स, ये जो घेरा में, ठीक है, तो इसको लिखेंगे अल्फा टेन कॉमा क्या सिक्स, सही है। दोनों तरफ एटीन का मल्टीप्लाई कर दो, क्योंकि आपसे जो वैल्यू पूछा है यहाँ देखना है ना, मैं लेजर मार रहा हूँ, ये देखो आपसे जो वैल्यू पूछा है एटीन इलेवन कॉमा फाइव है, तो दोनों तरफ एटीन का इंटू कर लो, तो फ्रिक्शन भी हट जाएगा उससे, दो फायदे होंगे। तो सुनना बोथ साइड, मैं अगले स्लाइड पे पहले इसको लिख ही लेता हूँ, है ना, जो नीचे है उसको क्या था, alpha eleven comma five is equals to क्या था भाई साहब, ये था टू पे पावर इलेवन इंटू सेवन पे पावर सिक्स, टू पे पावर इलेवन इंटू क्या सेवन पे पावर क्या सिक्स डिवाइडेड बाई एटीन, ठीक है, माइनस इलेवन बाई एटीन इलेवन बाई एटीन और अल्फ़ा टेन कॉमा क्या था? सिक्स था। ठीक है, मिला लो एक बार। सही है सर, सब सही है। एटीन का मल्टीप्लाई कीजिए, both side multiplied by eighteen, क्या हो जाएगा? एटीन, ये एटीन है ना, eighteen alpha eleven comma five, ये हो जाएगा टू पे पावर इलेवन, इसको लिख दो टू पे पावर फाइव इंटू टू पे power six into seven power six, और एटीन का मल्टीप्लाई करो तो ये एटीन कैंसिल हो जाएगा, वैसे यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा eleven alpha ten comma six. सही है, देख लीजिए एक बार। अब इसको माइनस को उठा के उधर राइट साइड लेफ्ट साइड ट्रांसफर कीजिए, तो एटीन इलेवन कॉमा फाइव और प्लस इलेवन है ना अल्फा टेन कॉमा सिक्स, ये दोनों मिलके देखो दोनों का पावर सेम है, तो ये हो जाएगा टू इंटू सेवन और पावर सिक्स हो जाएगा ये दोनों को मिलाकर, इसको और इसको मिलाकर, तो ये हो जाएगा फोर्टीन पे पावर क्या सिक्स। अब मिलाओ, क्वेश्चन क्या था? क्वेश्चन ये था eighteen eleven comma five plus eleven alpha ten comma six, मिला लो एटीन इलेवन कॉमा फाइव, ये देखो मैं रेड से घेर रहा हूँ, एटीन इलेवन कॉमा फाइव है और eleven alpha ten comma six है ना, हाँ सर आ गया ये। और दैट इज इक्वल टू कितना है देख लीजिए, पी इंटू फोर्टीन पे पावर सिक्स, तो ये आपका पी हो गया और ये फोर्टीन पे पावर क्या है सिक्स, पी आपका हो गया कितना टू टू दी पावर क्या फाइव, मतलब क्या thirty two, thirty two is correct answer. थोड़ा सा ऐसे क्वेश्चन पर प्रैक्टिस होना चाहिए आपका, प्रैक्टिस रहेगा तो बढ़िया जाएगा, प्रैक्टिस नहीं रहेगा तो एग्जाम में पहली बार आ जाए, नहीं बनाए हो तो मुश्किल तो पैदा कर सकता है। तो आंसर क्या आ जाएगा थर्टी टू, देख लीजिए आप ढंग से, है ना, ठीक है सर।